Hello friends, welcome to new video. तो आज हमारा वीडियो का टॉपिक है कृषि एवं पशुपालन। तो चलिए शुरू करते हैं। तंबाकू में विषैला तत्व पाया जाता है जिसको निकोटीन कहते हैं। दलहनी फसलों सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश सोया प्रदेश में होता है, जो मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश बोला जाता है। दलहनी पौधों की जड़ों में राजोबियम जीवाणु पाया जाता है। दलहनों का राजा चना को और रानी मटर को कहा जाता है। पौधे नाइट्रोजन नाइट्रेट के रूप ग्रहण करते हैं। मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी पूरी करने के लिए चना बोने की प्राथमिकता दी जाती है। दो कामा चार डी एक खरपतवारनाशी है। आम का वानस्पतिक नाम मेंजीफेरा इंडिका है। हॉर्टिकल्चर बागवानी से तथा और ओलेरीकल्चर साग सब्जियों के उत्पादन से संबंधित है। वनों और जंगलों का अध्ययन सिल्वीकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। वृक्षों वनस्पतियों का खेती का अध्ययन वृक्ष संवर्धन मतलब आर्बियोकल्चर कहलाता है। फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है। फलों के मीठे होने का कारण फ्रक्टोज है। फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर कहलाता है। अंगूर लता टमाटर की प्रजाति है। कल्याण पात गोभी की उपजाऊ किस्म है, उसको पत्त गोभी बोलते हैं। मक्का में पाया जाने वाला प्रोटीन जीन है। ब्लास्ट रोग धान से, हरित बाली रोग बाजरा से और अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है। श्वेत क्रांति दूध दूध उत्पादन में तीव्र वृद्धि से संबंधित है, जिसे सार्थक करने के लिए 1970 में ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड द्वारा की गई थी। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना 1965 में हुई, जिसका मुख्यालय गुजरात के आनंद में है। डॉक्टर वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति ऑपरेशन फ्लड का जनक कहा जाता है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में स्थित है। दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापी जाती है। दूध में वसा मापन हेतु गर्बर विधि का प्रयोग किया जाता है। दूध का पीएच छः दशमलव चार से लेकर छः दशमलव छः तक होता है। दूध का पाश्चुराइजेशन लुई पाश्चर ने की थी। पाश्चुरीकरण प्रक्रिया में दूध को बासठ डिग्री सेल्सियस पर तीस मिनट तक रखा जाता है। दूध का रंग सफ़ेद केसिन के कारण दूध घी का रंग पीला कैरोटीन के कारण होता है। दूध में मीठापन लैक्टोज के कारण होता है। दूध उत्पादन में भारत का स्थान पहला है। दूध से दही लैक्टोबैसिलस के कारण बनता है। चाय में थीन पाया जाता है, कॉफ़ी में कैफीन पाया जाता है। अरबिका और रोबस्टा कॉफ़ी की किस्में हैं। चाय बोर्ड कोलकाता में है, कॉफ़ी बोर्ड बेंगलुरु में और रबर बोर्ड कोट्टायम, तंबाकू बोर्ड गुंटूर में है। चाय में लाल रस्ट रोग हरे शैवाल के कारण होता है। चिपको आंदोलन वन संरक्षण आंदोलन की शुरुआत 1973 में उत्तराखंड के चमोली जिले से हुआ था। चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे। रेशम के कीड़ों को कोकुन कहा जाता है, जो शहतूत की पत्तियों का भोजन करता है।
कपास तथा जूट रेशेदार फसलें हैं। जूट को प्राय गोल्डन फाइबर कहा जाता है। जूट उत्पादन में अग्रणी राज्य पश्चिम बंगाल है। चाय, कॉफी, गन्ना, कपास, तंबाकू, जूट, मूंगफली, रबर आदि किसी फसलें हैं? नकदी फसलें हैं। आलू एक प्रकार का तना है। आलू का संबंध सोलेनेसी कुल से है। आलू की उत्पत्ति पेरू, दक्षिण अमेरिका से हुई है। आलू में ब्लैक हार्ट रोग ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। नारियल रेशेदार फल का वास्तविक नाम कोकस न्यूसीफेरा है। पौधों की वृद्धि के लिए सोलह आवश्यक तत्वों की आवश्यकता होती है। पौधों में वृद्धि मापने के लिए ओक्सिजोनोमीटर तथा क्रेस्कोग्राफ का उपयोग किया जाता है। मलेरिया के रोकथाम के लिए कारगर औषधि कुनैन सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। दालचीनी पौधों के छाल से प्राप्त होता है। हल्दी तथा जूट तना से प्राप्त की जाती है। लौंग पौधे के पुष्प कलिका से प्राप्त होता है। कपास के रेशे पौधे के फल से प्राप्त होता है। कपास अनुसंधान संस्थान मुंबई में है। गुलाबी कीट कपास से संबंधित है। गांधी कीट धान से संबंधित है। मशरूम एक फंजाई है। सबसे ज़्यादा प्रो, प्रोटीन जो है सोयाबीन में छियालीस परसेंट पाया जाता है, जिसकी उत्पत्ति चीन में हुई है। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से तथा पीसी कल्चर मत्स्य पालन से संबंधित है। सेरीकल्चर रेशम उद्योग से तथा विटीकल्चर अंगूर की खेती से संबंधित है। एशियाई सब्जी अनुसंधान केंद्र ताइवान में, जबकि धान का अंतर्राष्ट्रीय शोध संस्थान मनीला फिलीपींस में स्थित है। केंद्रीय चावल शोध संस्थान कटक उड़ीसा तथा केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान राजमुंदरी आंध्र प्रदेश में। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र झांसी उत्तर प्रदेश में है। भारत में सिंचाई कुल नल नलकूपों से की जाती है, कुएं और नलकूप से। टिक्का रोग मूंगफली से संबंधित है। बंची टाप रोग केला से संबंधित है और टमाटर लाइकोपिन के कारण लाल होता है। Thanks for watching.